तो वन सेकेंड में फिर से आ गया एक न्यू वीडियो लेकर और इस वीडियो में मैं बात करूँगा AVENGERS: DOOMSDAY के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Dafne Keen के बारे में। तो रिसेंटली रूमर ये निकल के आया है कि Dafne Keen अपीयर होगी as X-23 Avengers: Doomsday में and Avengers: Secret Wars movie में। इसी के साथ रिसेंटली Dafne Keen ने ये कंफर्म कर दिया कि जो हमने X-23 को देखा था डेडपूल एंड वुल्वरिन मूवी में, वो कोई वेरिएंट नहीं है, बल्कि जो हमने Logan में देखा था X-23 को जब वो बच्ची थी वही बड़ी हो चुकी है अब और उसे वॉइड में फेंक दिया है TVA ने। अब क्यों फेंका है वो तो हमें रीज़न पता ही नहीं है। एंड आई होप सो कि आगे ये चीज़ को क्लियर कर दिया जाएगा मार्वल के द्वारा। अब बात करते हैं Anthony Mackie के बारे में। तो उन्होंने कमेंट किया है AVENGERS: DOOMSDAY movie पर। तो उन्होंने क्या कहा है अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ। उन्होंने कहा है सिविल वॉर इतनी बड़ी थी और फिर एंड गेम भी इतनी ज़बरदस्त थी। मैं ये देखने के लिए एक्साइटेड हूँ कि Doomsday कहाँ तक ले जाता है और मुझे ये देखने में भी दिलचस्पी है कि Russo Brothers हमें इसमें कहाँ तक ले जाते हैं। इनके कमेंट का अगर मैं आप लोगों को मतलब बताऊँ तो वो यही कहना चाह रहे हैं कि सिविल वॉर बड़ी थी, एंड गेम ज़बरदस्त मूवी थी और वो Doomsday के लिए एक्साइटेड है और उन्हें देखना है और उन्हें दिलचस्पी है कि Russo Brothers उस मूवी में सारे Avengers को कहाँ तक लेके जाते हैं। वैसे अब बात करते हैं AVENGERS: DOOMSDAY के एक छोटे से अपडेट के बारे में, जो कि ये है कि जो प्रोडक्शन कंपनी का नेम होगा AVENGERS: DOOMSDAY का, तो वो होगा for all times productions UK limited. तो आई होप कि आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। फिल्मिंग जल्द स्टार्ट होने वाली है, सेट इमेजेस वगैरह देखने मिलेगी, बहुत सारी चीज़ें हमारे पास आएगी जो कि मैं आप लोगों को बताऊंगा। मुझे बहुत मज़ा आ रहा है ये सोचते हुए। अब जब ये रियल में होगा तो और मज़ा आएगा। तो इस वीडियो को लाइक करो और कोई न्यू बंदा है बंदी वो चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करो। तो मैं मिलता हूँ वैसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन चैनल को शेयर करो।